हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, अब से कुछ दिनों पहले मैं कुछ वीडियो लेकर के आया था आपके लिए और ये जो प्लांट्स है मैंने ऑनलाइन लिया था और ऑनलाइन परचेजिंग का कुछ वीडियो लेकर के आया था। पहले फ्रूट प्लांट के ऊपर मैं वीडियो लेकर के आया था जो कि कोलकाता से था नर्सरी, और दूसरा जो है ये जो प्लांट्स है अभी हाल ही में सत्रह तारीख को मेरे पास पहुंचे थे और पहले वाले जो फ्रूट प्लांट है उधर रखे हुए हैं, वो फ्रूट प्लांट जो है मेरे पास दो या तीन तारीख को पहुंचे थे अगस्त महीने में ही। तो कुल मिला के सोलह सत्रह दिन पहले का वो फ्रूट प्लांट है और इधर जो प्लांट्स है ये अभी तीन दिन पहले ही मेरे पास पहुंचे हुए हैं। तो पहुंचने के बाद तीन से चार दिन हो गए हैं। मेरे पास सत्रह तारीख को ये डिलीवर हुआ था और पंद्रह तारीख को जो है वहाँ से ये भेजा गया था। तो इन पौधों की क्या स्थिति है, ऑनलाइन में आपको क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है पौधे आने के बाद भी और पौधे लेने से पहले भी कौन-कौन सी बातें आपको जानना ज़रूरी है, तो इसी टॉपिक पर आज का ये वीडियो है। तो चलिए उन पौधों की स्थिति भी हम पहले देख लेते हैं और साथ-साथ जो बातें आपको ऑनलाइन में पौधों को ख़रीदते समय ज़रूरी है जानना, तो उनके बारे में भी डिस्कस करते हैं। दोस्तों, अगस्त के महीने में पहली बार मैं ऑनलाइन शॉपिंग का वीडियो आपके लिए लेकर के आया था, जिसमें आप पौधों को ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। इससे पहले आपने खाद या फर्टिलाइज़र जो कटर है उसके बारे में भी वीडियो देखा होगा। और ये जो था दोस्तों, ऑनलाइन किस तरीके से आप पौधे खरीद सकते हैं उस पर वीडियो था। और जो सेलर है इनके, उन्होंने खुद मुझसे कांटेक्ट किया था, कई बार बातचीत की, कई इंक्वायरी की, उसके बाद ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आया। दोस्तों, पौधे जब मेरे पास आए तो वो किस कंडीशन में आए, क्या स्थिति रही, और उसके बाद जब कुछ दिन बीते तो उनमें से कौन से पौधे की क्या स्थिति है, तो इस पर आज मैं आपके साथ चर्चा करने के लिए आया हूँ। और साथ ही लोगों का जो रिस्पांस रहा है ऑनलाइन परचेस करने के बाद, तो वो रिस्पांस भी मैं आपके साथ सारा शेयर करूँगा। और साथ में जो है बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो ऑनलाइन परचेजिंग करते समय आपको जो सेलर है उनसे कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूँ इन प्लांट्स के बारे में। और देखिए, आज एक फूल खिला हुआ भी है इसमें। जब ये पौधा मेरे पास आया था तो ये कली खिली हुई थी और सत्रह तारीख को ये पौधा आया था, उसी दिन ही मैंने इसका वीडियो भी बनाया था और अगले दिन आपके साथ उसका वीडियो शेयर किया था।
और देखिए जो पौधे हैं उसको मैंने लगा भी दिए हैं यहाँ पर। और ये जो है छोटे पॉट में मैंने लगाया है, लगभग पाँच से छः इंच के पॉट में ये लगा हुआ है। तो ये जब आए थे मेरे पास तो वो वीडियो आपने देखा होगा कि नीचे जो है मिट्टी बहुत कम थी, थोड़ी मिट्टी थोड़े कोकोपीट में जो है केवल पॉलीथीन के अंदर रैप करके उन्होंने भेजा था। और पॉलीथीन समेत एक दिन मैंने रखा था पैकेट से तुरंत निकाल करके। हालांकि उन्होंने जो डिलीवर किया था पौधे मुझे पंद्रह तारीख को भेजा और सत्रह तारीख को मेरे पास पहुंचा। और पत्ते हल्के हल्के मुरझाए हुए थे, स्वाभाविक है पत्तों का मुरझाना, पैकेट के अंदर बंद रहते हैं तो। और गुड़हल में ऐसे भी पत्ते थोड़े पीलेपन भी कई बार आ जाते हैं इस तरीके से। तो उसके बाद मैंने तुरंत ही पौधों को खोल दिया था और खोलने के बाद पॉलीथीन भी आधा आधा ऊपर से हटा करके एक दिन जो है शेड में मैंने दूसरे पौधों के साथ उनको रख दिया। और चूँकि जो है गर्मी काफ़ी है यहाँ पर, तो अगले दिन मुझे उसको प्लांट करना पड़ा, क्योंकि आ, किसी दूसरे अलग से जो नर्सरी पॉलीथीन होता है उसमें ये पौधे नहीं थे। तो ये जो है नॉर्मल जो पॉलीथीन होता है तो उस पॉलीथीन में थे। तो पॉलीथीन को अलग करके मैंने फिर इसको जो है छोटे पॉट के अंदर जैसे था वैसे ही लगा दिया। और इसमें जो है कोई ज़्यादा कोई खाद वगैरह का मैंने यूज़ नहीं किया, नॉर्मल जो मिट्टी है उसी को जो है लेकर के और थोड़ा उसमें रेता वगैरह मिला करके उसी में मैंने इसमें लगा दिया। खाद वगैरह आपको ज़्यादा इसमें अभी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर वर्मी कंपोस्ट मिलाना चाहते हैं तो 10 से 15 परसेंट तक आप शुरू में मिलाइए, क्योंकि छोटे पौधे हैं, अगर आप इनको खाद वगैरह ज़्यादा डालेंगे तो उसमें छोटे पौधों को फिर ये नुकसान करेगा। तो पहले मैंने इस तरीके से उनको लगा लिया, थोड़ा सा पानी दिया और पानी जो है ये ख्याल रखा कि इसमें जमे ना, नीचे से जो ड्रेनेज है, ये जो नर्सरी पॉट होता है इसमें काफ़ी अच्छा होता है, बहुत सारे होल्स बने हुए होते हैं। तो होल्स में मैंने पहले जो है कुछ छोटे छोटे कंकड़ के टुकड़े जो है भर दिया यहाँ तक, और उसके ऊपर ही जो है मैंने फिर जो रेता मिला हुआ मिट्टी है तो उसमें इसको लगा दिया। और लगाने के बाद देखिए ये जो कली थी वो आज जो है खिल चुका है। उस दिन कली में था जब ये मेरे पास आया था सत्रह तारीख को, और आज जो है ये बीस तारीख में ये फूल जो है मुझे खिला हुआ दिखाई दे रहा है।
और एक चीज़ देखिए, इसमें पत्ते जो है पीले पड़ गए हैं, बहुत सारे पत्ते झड़ भी गए हैं, तो ये स्वाभाविक है, कोई दिक्कत नहीं होती है। देखिए ये जो पत्ते हैं सब पीले पत्ते हैं, तो कुछ पत्ते ज़रूर इस तरह से पीले पड़ते हैं, तो जो पत्ते पीले पड़े तो उनको आप हटा दीजिए और पौधे को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखिए। कुछ दिनों में अपने आप पौधे जो है फिर हरे भरे हो जाएंगे। जो लगाया था मैंने पौधा, बिल्कुल देखिए जहाँ तक ये मिट्टी इसमें पौधा था तो वहीं तक ये मिट्टी है, उसके ऊपर मैंने ज़रा भी मिट्टी नहीं चढ़ाया। चाहे तो आप पौधे को थोड़ा ऊपर भी रख सकते हैं जो इसके सरफेस का लेवल है, लेकिन इसको आप दबाइए मत कि ऊपर से आपने मिट्टी यहाँ यहाँ तक कर दिया तो ये स्थिति ना आए। या तो आप बराबर रखिए या इस सरफेस को थोड़ा सा ऊपर रखिए, तो इसमें जो है पौधे आपके ख़राब नहीं होते हैं। बाकी जो पांच प्लांट है उनमें से तीन प्लांट मेरे पास सही सलामत पहुंचे थे गुड़हल के, और दो प्लांट मैंने आपको दिखाया था कि इस तरह से ब्रेकेज था। तो एक तो उसी तरीके से ये है कि ऊपर जो ब्रांच है वो है और यहाँ से हो सकता है ये नए ब्रांचेज यहाँ से निकल जाए, तो वैसे ही मैंने लगा दिया। और एक जो है काफ़ी टूटा हुआ था बिल्कुल अलग, लेकिन यहाँ से ये जो ग्राफ्टिंग एरिया है ये था हमारे पास, ये छोटा सा ये निकल रहा है, मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर। तो देखते हैं ये भी शायद बच जाएगा मुझे लग रहा है। और इस तरह के पौधे आए तो ये चीज़ रिफंडेबल होता है, तो नर्सरी वालों से पहले ही आप बातचीत कर लें और जिस समय पौधे को आप खोलें उस समय उसका एक छोटा सा वीडियो ज़रूर बना लें और उसकी फ़ोटो भी खींच लें, ताकि जो है बाद में आप जहां से आपने ये पौधे मंगाए हैं ऑनलाइन उनको शेयर कर सके, तो उसके एवरेज में वो दूसरा पौधा आप तक ज़रूर डिलीवर करते हैं। और ये टैग नंबर जो है ज़रूरी है कि इसमें जो है कौन से वैरायटी का आपको दिया था, तो टैग को ना हटाए, क्योंकि इसी वैरायटी का फिर आपको दूसरा पौधा वो भेजते हैं और वो अपने खर्चे पर ही इसको भेजते हैं। तो कई बार होता है कि ऑनलाइन में जो है पौधे में इस तरह से टूट फूट हो जाती है, तो उसकी चिंता ना करें। आप जो भी आप परचेजिंग करते हैं या जिनसे भी लेते हैं पहले से इस बारे में बातचीत कर ले कि पौधे की कंडीशन ख़राब हुई या टूट फूट हो तो क्या उसका वो वापस करेंगे या दूसरा पौधा भेजेंगे, तो इस बारे में पहले से ही आप बातचीत करके उनसे क्लियर कर लें। दोस्तों इसके बाद जो पौधे आए थे मेरे पास, वो देखिए, ये अडेनियम के भी आए थे, साथ में उन्होंने भेजा था। तो पांच पौधे अडेनियम के थे और अडेनियम को मैंने हटाया नहीं, उसी पॉट में ही रहने दिया। छोटा सा पॉट है, कोकोपीट में लगा हुआ है, तो उसको तुरंत मैंने रिपोर्ट नहीं किया क्योंकि इसमें कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता अडेनियम में। अडेनियम काफ़ी हार्डी प्लांट है, केवल ज़्यादा पानी से इसको नुकसान है। नॉर्मल अगर ये तीन चार दिन ऐसे ही पड़ा हुआ रहेगा बिल्कुल सूखा, तब भी इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और ज़्यादा पानी की वजह से ये पत्ते मोस्टली पीले पड़ते हैं और कोई दिन बंद था तो उसमें भी स्वाभाविक है कि पत्ते इस तरह से पीले पड़ जाए, गिर जाए। तो पत्ते अगर सब भी गिर जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें नए पत्ते फिर दोबारा से आ जाएंगे। तो अडेनियम को अभी मैं इसमें कोई दिन और रहने दूंगा और फिर मैं बाद में इसको रिपोर्ट कर दूंगा। और इसको जब भी आप मिट्टी बनाएं तो बहुत हल्की मिट्टी बनाएं कि जिसमें पानी बिल्कुल भी ना रुके। इस तरह की मिट्टी आप बनाएं, चाहे तो रेता ज़्यादा मिला लें या कोकोपीट का भी आप यूज़ कर सकते हैं। और कुछ जो है, जो इस तरह के दाने होते हैं थर्माकोल के बने हुए होते हैं या थर्माकोल के जो टुकड़े टुकड़े हैं वो भी आप इसमें मिला सकते हैं, ताकि बीच में जो है ड्रेनेज के लिए जगह बनी रहे। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। गुड़हल में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि मिट्टी उसमें बिल्कुल नहीं थी और बग़ैर मिट्टी के जो है कई बार पौधे सूखने लगते हैं। तो दोनों की स्थिति देखिए ठीक है, बहुत सारे गुड़हल में पीले पड़ गए हैं पत्ते, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, न्यू पत्ते इसमें जल्दी आ जाएंगे। और पीले पत्ते जो है इसको आप हटा भी दें क्योंकि इसमें कई रोग भी आ जाते हैं कई बार, और इस तरीके से आप लगा रहने दें। और बाकी मैं अगर स्थिति दिखाऊं फलों की, जो मेरे पास सोलह सत्रह दिन पहले आए थे, तो उसकी स्थिति आप देख सकते हैं। ये जो पौधा है चाइनीज़ ऑरेंज का, एक ऑरेंज लगा हुआ था, वो अब भी है। और पौधे देखिए काफ़ी अच्छा ग्रोथ ले रहे हैं, नए नए पत्ते भी यहाँ से आना शुरू हो गए हैं सामने से। बिल्कुल पौधे सही स्थिति में। इसको मैंने ग्यारह इंच के पॉट में लगा दिया है, चाहे तो आप आठ इंच के या दस इंच के पॉट में भी लगा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़े गमले में इसको ना लगाएं। कोशिश करें कि दस इंच या अधिक से अधिक ग्यारह या बारह इंच के पॉट में लगाएं। दस इंच ऐसे सबसे बेटर है। और ये जो आम का पौधा है ये थाई ऑल टाइम मैंगो है, ग्राफ्टिंग का पौधा मेरे पास आया था और इसको मैंने जो है पाँच छः दिन बाद मैंने लगाया था, पाँच छः दिन तक उसी पॉली में ही रहने दिया जिसमें कि उन्होंने भेजा था और यहाँ से इसकी बौर भी निकली हुई थी। तो बौर तो बाद में सूख गए, एक भी रह नहीं, झड़ गए और नहीं भी झड़े तब भी आपको इस बौर को रखना नहीं है क्योंकि प्लांट अभी छोटा है। अगर आप अभी से आम लेने जाएंगे तो प्लांट की ग्रोथ जो है बिल्कुल रुक जाएगी। तो इस वजह से बौर हो तो भी आप उनको तोड़ दें। शुरू में दो बार आप इसमें से कोई भी फ्रूट ना लें। और ये जो है तीसरा बेर का मेरे पास आया था और बेर में भी देखिए ग्राफ्टिंग है और ये जो है नए नए अब इसमें से बहुत सारे देखिए बहुत सारे ब्रांचेस पत्ते ये निकलने लगे, छोटे छोटे यहाँ से मुझे दिखाई दे रहा है, तो आपको पास से दिखाता हूँ मैं। ये उस समय नहीं थे जब मेरे पास पौधा आया था और इसमें जो है ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल तरोताज़ा पौधे हो गए हैं। एक दो इसमें फूल आए हुए थे, वो फूल गिर गए क्योंकि पौधा जो है बहुत छोटा है, अभी फूल रखने की स्थिति में नहीं है। और बाकी जो है फ्रूट प्लांट्स में कोशिश करें कि आप दो बार के जो फूल है वो तोड़ दें और कम से कम एक से दो साल तक आप इसमें फ्रूटिंग ना लें तभी बेहतर रहेगा। बाकी बेर वगैरह में आ जाते हैं फ्रूट्स, एक दो रखना चाहे तो रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा फ्रूट ना रखें। और जब भी आप ऑनलाइन परचेजिंग करें तो परचेजिंग से पहले जिस भी जगह से आप कर रहे हैं, अगर आपने यूट्यूब वीडियो देख करके कर लिया है या कर रहे हैं तो उसमें जो है उनके कमेंट्स को ज़रूर पढ़ ले उस वीडियो के कि लोगों ने जो ऑनलाइन परचेजिंग किया है तो उसका क्या रिस्पॉन्स है। और साथ ही आप जो है अगर उनको कॉल करते हैं तो उनसे भी कुछ ऐसे लोगों के नंबर ले ले जिनको कि उन्होंने प्लांट्स दिया है और उन लोगों के पास फ़ोन करके भी आप उनका रिस्पॉन्स जान सकते हैं। और प्लांट अगर टूटे फूटे आते हैं तो उस बारे में भी बातचीत कर ले कि अगर टूटे फूटे आते हैं तो क्या उसके एवज में वो दूसरा प्लांट आपको भेजेंगे, और भेजेंगे तो क्या उसका कोई चार्ज तो आपको पे नहीं करना पड़ेगा। आमतौर से प्लांट रिफंडेबल होता है, अगर टूटता है आते हुए तो दोबारा से जो नर्सरी वाले हैं वो प्लांट आपको देते हैं, तो इस बारे में बातचीत पहले से ही आप कर ले। बाकी कोई घबराने की बात नहीं है, प्लांट कुछ दिन तो मुरझाए हुए रहेंगे, बाद में अपने आप ठीक हो जाते हैं। और कभी भी पौधे आने के बाद तुरंत उसको ना लगाएं। अगर मिट्टी बिल्कुल छूटा हुआ है तो ऐसे में आप रिपोर्ट कर दें, लेकिन अगर इस तरह की स्थिति में है जैसे ये वाले हैं तो इनको आप रख सकते हैं अभी दस पंद्रह दिन तक।
और जैसे ये वाले फ्रूट के प्लांट थे तो नर्सरी पॉलीथीन में थे तो इसको भी आप पंद्रह दिन तक आराम से रख सकते हैं। लेकिन जो गुड़हल के पौधे आए थे तो ये नर्सरी की जो पॉलीथीन होती है उसमें नहीं थे, नॉर्मल जो पॉलीथीन होती है तो उसमें ये थे। तो इसको जो है एक दिन बाद मुझे रिपोर्ट करना पड़ा क्योंकि पौधे की जड़ भी काफ़ी कटी हुई थी। तो प्लांट की स्थिति देखें, तुरंत से रिपोर्ट ना करें, बल्कि दूसरे पेड़ पौधों के साथ छाए में इसको रख दें। तो उम्मीद है दोस्तों जो भी जानकारी मैंने आपको दी है काफ़ी अच्छी लगी होगी। और एक बात और, इन प्लांट्स के संबंध में जो रिपोर्ट्स मेरे पास आई थी फ्रूट प्लांट का काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन कई जगह पर कोरियर वालों ने जो मोड़ तोड़ के पैकेट्स को तोड़ दिया है, तो कोरियर वालों की गलती है, लेकिन भुगतना अब जिन्होंने भेजा है उनको ही पड़ेगा। तो आगे से मैं सभी को यही कहना चाहूँगा कि पैकेजिंग अच्छे से हो, इस बात का ध्यान रखें। जो भी कोरियर से भेज रहे हैं तो वो भी ध्यान रखें कि जिनकी सर्विस अच्छी हो, भले ही रेट्स थोड़ा ज़्यादा हो, उनके चार्जेस ज़्यादा हो, तो उनसे ही जो है आप पौधे को भेजें ताकि नुकसान आपको भी ना उठाना पड़े। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Hamari Bagiya.